Real estate consultants certified होना ज़रूरी है। आइए जानते हैं सर सब सबीउल हसन साहब से सर वेलकम करते हैं आपको न्यू पॉडकास्ट सीरीज़ में। सर डिग्रियाँ इशू करना शुरू कर दी है कौन सा इदारा सर्टिफाई कर रहा है? थोड़ा थोड़ा सा हाईलाइट करें मैं भी बताएँ कौन दे रहा है डिग्रियाँ?
देखिए बिलाल भाई बिल्कुल आपने ये जो क्वेश्चन है ये कमेंट से एक हमारे भाई ने कमेंट किया है बड़ा ज़बरदस्त और उन्होंने प्रॉपर लॉजिक दी है कि जी आपको अगर कंसल्टेंट बनना है तो सर्टिफाइड होना पड़ेगा जैसे डॉक्टर्स सर्टिफाइड होते हैं। तो यहाँ पे किसी हद तक उनकी बात ठीक है लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो अगर लॉजिक प्रूव करनी है तो वो उसको थोड़ा रेलेवेंट करते हैं। जैसे देखिए डॉक्टर को सर्टिफाइड होना पड़ेगा लेकिन इसी तरह सर्जन को डॉक्टर जो सर्टिफाइड भी है तो वो सर्जन नहीं बन सकता जब तक वो सर्जन सर्टिफाइड नहीं होता। और फिर सर्जन अगर सर्टिफिकेशन भी कहीं से ले ले और अगर उसका कोई तजर्बा ना हो तो वो फिर उसको भी पहले आपको ट्रेनिंग भर्ती करना पड़ता है। तो ये एक कहने का मकसद ये है कि एक प्रॉपर जो है ना इसका एक मैकेनिज़्म है। तो जहाँ तक रियल स्टेट कंसल्टेंट की बात है तो उसकी अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो उसमें ये बात आती है कि डीलर और कंसल्टेंट में फ़र्क ये है कि जो कंसल्टेंट होता है वो फाइनेंशियल्स जो हैं उनको जानता है, ठीक है, उन उनके इन आउट्स वो समझता है और वो बेहतर तरीके से आपको कंसल्ट कर सकता है। जबकि डीलर के पास अगर एक बंदा आता है तो उसको पता होता है उस, उसने ये चीज़ लेनी है और ये बजट है, उसमें वो उसको जितनी अच्छी डील लेके दे सकता है मार्केट से। फॉर एग्जांपल मैं अगर फाइल्स की बात करूं या प्लॉट की बात करूं तो वो अगर वही प्लॉट अगर बेहतर डील बना के दो पार्टीज़ में आपको अगर वो सस्ता ले देता है तो ये एक डीलर की जो है वो स्किल्स हैं। और अगर एक बंदा आता है उसको ये नहीं पता कि उसने क्या करना है लेकिन उसको इन्वेस्टमेंट करनी है आ, क्या नाम अपने पैसे की, पैसा उसके पास है, तो कंसल्टेंट उसको ऑप्शंस निकाल के देगा और उसकी सिक्योरिटी फ्राहम करेगा कि अगर यहाँ पे आप आ, क्या नाम है कोई चीज़ लेते हैं, बाय करते हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे, तो वो आपको फाइनेंशियली जो है वो आने वाले कुछ टाइम पीरियड में फोरकास्ट करके वो आपको बता सकता है कि ये आपको इतना रिटर्न दे सकता है या ये आपकी प्रॉपर्टी इतनी बढ़ जाएगी अगर आप इसको ऑन भी करते हैं तो। तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं। तो सर्टिफिकेशन की बात जहाँ पे आई तो पहली तो चीज़ ये है कि Pakistan में कौन सी आ, आ, कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं जो आपको सर्टिफिकेशन दे रहे हैं रियल स्टेट कंसल्टेंट के। मैनेजमेंट के हवाले से कुछ चीज़ कुछ हैं इदारे यहाँ पे आपको दे रहे हैं। और फिर उसके बाद भी ये बात है कि अगर आप सर्टिफिकेशन या डिग्री ले लेते हैं किसी भी चीज़ की तो उसके बाद क्या आप पे लोग कैसे ट्रस्ट करेंगे? आपको उस वक्त तक तजर्बा आना चाहिए। तो मैंने जैसे पहले भी एक दफ़ा अक्सर बात होती है तो हमारे एक सर हैं वो भी बड़ी अच्छी बात करते हैं, वो कहते हैं देखें अगर आपने पायलट का मैनुअल सारा पढ़ लिया पायलट बनने का, और अगर आपने डिग्री भी ले ली है और अगर आपने कभी जहाज़ नहीं चढ़ा चलाया तो अगर आप जहाज़ पे बैठेंगे तो आप जहाज़ नहीं उड़ा सकते। लेकिन उसके साथ अगर एक मैट्रिक पास या मैट्रिक फेल बंदा भी अगर पायलट के साथ बैठ के वो जहाज़ उड़ाने का तजर्बा रखता है तो वो जहाज़ उड़ा सकता है, उसको डिग्री की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये है कि Pakistan में अभी जितना भी आपका ये रियल स्टेट सेक्टर है इसमें जो सर्टिफिकेशन है वो तो बाद में क्योंकि उस पर इदारा बनेगा फिर आप सर्टिफिकेशन देंगे ये एक इंडस्ट्री बनेगी।
हम्म।
अभी Pakistan में यकीन माने पहले ये पटवार खाने वाला काम था ये तो चंद एक अच्छी एजेंसीज जिन जिनका एक्सपीरियंस बाहर का था या जो समझते थे उन्होंने इसको कॉरपोरेट सेक्टर का लेवल दिया है अच्छे ऑफिस बनाए हैं उसमें वो इन्वायरमेंट बनाया है जो कॉरपोरेट सेक्टर्स में जितनी भी उनकी एस होते हैं वो और उसके बाद जाके इस इंडस्ट्री को थोड़ी रिकग्निशन मिलनी स्टार्ट हुई है। तो अभी इसमें जो भी एक्सपीरियंस लोग हैं क्योंकि मैं इसमें बात ये करता हूँ कि मलिक रियाज साहब के पास कौन कौन सा कौन सी डिग्री है ठीक है?
डिग्री है।
चौधरी अब्दुल मजीद साहब के पास कौन सी डिग्री है ठीक है? बिल्डर्स और इसमें Real Estate की वो वो टाइकोन्स हैं ठीक है?
मेजोरिटी आपके वो हैं नहीं है एजुकेटेड नहीं है
सर सारे मैक्सिमम अगर आप Real Estate के टाइकोन्स को देखेंगे तो वो उनकी इस स्पेसिफिक इंडस्ट्री में सर्टिफिकेशंस नहीं है हाँ तजर्बा है ठीक है?
तजर्बा है।
नेचुरल टैलेंट भी है तजर्बा भी है फिर पैसे के तो कहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि ये कोई बहस वाली बात नहीं होनी चाहिए। बात सिर्फ ये होनी चाहिए कि किसका क्या टैलेंट है। कंसल्टेंट वो आपकी अपने पोर्टफोलियो की बेस पर अगर एक शख्स पाँच से सात साल में Pakistan के Real Estate में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में काम कर चुका हुआ है तो सर वो कंसल्टेंट ही है। उसको पता है कि क्या चीज़ बेहतर है किसी क्लाइंट के लिए और क्या नहीं है। तो मकसद ये है कि सर्टिफिकेशन की यहाँ पे अगर आप कर लेते हैं दैट इज़ मतलब प्लस पॉइंट बट अगर नहीं भी है लेकिन आपका तजर्बा है तो मेरे ख्याल में आप कंसल्टेंट कहलवा सकते हैं अपने आप को।
इंटरनेशनली अगर हम देखें दुबई में कंसल्टेंट्स के बाकायदा वो सर्टिफिकेट इश्यूज़ होते हैं।
हम्म।
आ, हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह Pakistan में भी जल्दी ये इशू होना शुरू हो जाएंगे और इंशाल्लाह सर्टिफाइड कंसल्टेंट्स हम सब कहलाएंगे इंशाल्लाह। सर कंपनीज़ का क्या रोल होता है? जैसे हम एज ए कंसल्टेंट कंपनी काम कर रहे हैं तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ से सर्टिफिकेशन कोई इशू हो सकती है क्या? यहाँ पर ऑथराइज्ड कंसल्टेंट आप समझते हैं कि मौजूद हैं?
देखिए आपकी एफिलिएशन या वो एक्रीडिटेशन जो होती है जो डिग्रीज़ की होती है आप वो कर सकते हैं किसी भी इदारे के साथ लेकिन वही बात है कि आपको उसके एस पूरे करने पड़ेंगे डॉक्यूमेंटेशन है।
हम्म।
और कंपनी में आप देखें जैसे GM Marketing इंटर्नशिप बहुत ज़्यादा हम लोगों ने ऑफ़र किया है लोगों को यहाँ पे ट्रेंड किया है और इसमें कोई शक नहीं है सबसे पहले तो डीलर बनता है बंदा।
जी।
कंसल्टेंट उसका नेक्स्ट लेवल है क्योंकि डीलर में जब आपको डील करना आएगा तो कंसल्टेंट में पहली चीज़ डीलिंग है और उसके बाद वो कंसल्टेंसी आप पे लोग इसलिए ट्रस्ट करेंगे हर बंदा कंसल्टेंट नहीं बन सकता और हर बंदा डीलर भी नहीं बन सकता ठीक है?
एग्जैक्टली। जी।
तो ये कहने का मकसद ये है कि ये चंद एक चीज़ें और कंपनीज का रोल यही है कि वो यहाँ पे बैठ के एक पूरी जनरेशन को एजुकेट कर रहे हैं। तो प्रैक्टिकल अगर मैं एग्जांपल देता हूँ आपकी एमबीए की डिग्री है तो एमबीए मार्केटिंग या एमबीए फाइनेंस आपने किया है ठीक है? तो बैंक्स आपकी इंडस्ट्री हैं आपको बैंक्स में जॉब्स मिलती हैं तो उसकी बेस पे आपका जो सीवी है या आपकी जो एक्सपीरियंस है उसके बिहाफ पे आपको किसी भी नेक्स्ट किसी डिपार्टमेंट में काम मिलता है। तो इसी तरह Real Estate की जो एजेंसीज हैं जो कंपनीज हैं जो अच्छा वेल नोन नेम्स हैं मार्केट के तो वो क्या करते हैं कि वो आपको इन सारे मैकेनिज्म से गुजारते हैं, चाहे आपकी एजुकेशन real estate की है नहीं है लेकिन आपको पॉलिश करते हैं, उससे गुजार के फिर सीनियर से आप हेल्प लेते हैं। और फिर इसी तरह आपकी जो एजुकेशन है, आपको पता है कि हर प्रोजेक्ट के हवाले से आपको एजुकेशन दी जाती है। फॉर एग्जांपल अगर हमारा एक प्रोजेक्ट फाइव स्टार होटल्स के साथ पीछे साइन हुआ है तो हमने प्रॉपर जाके उनकी पहले इन आउट्स देखे हैं, उनकी एजुकेशन ली है, वो वो क्या ऑफर कर रहे हैं, उसके अंदर बेसिकली बैक एंड पे फाइनेंशियल्स क्या हैं, उसकी उसका प्लानिंग क्या है, उसकी एग्जीक्यूशन क्या है, वो किस स्टेज पे है और उसका रिटर्न क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है बेस्ड ऑन their effort और बेस्ड ऑन मार्केटिंग ट्रेंड्स।
हम्म।
तो तो आ, क्या नाम है, ये सारी चीज़ें हमको देखनी पड़ती हैं इसमें।
सर अब हम कंसल्टेंसी वाली साइड पे आ ही गए हैं तो यहाँ पर रोल ऑफ कंसल्टेंट भी थोड़ा सा वाज़ेह कर दें। हम बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हमने देखे हैं जो कामयाब नहीं होते और बहुत सारे लोग इन्वेस्ट करते हैं जिसके थ्रू करते हैं। अब ज़ाहिर है जिस बंदे ने कमीशन खा लिया है अब वो बंदा तो कुछ बात करने जोगा नहीं है, जो जिसको भी लेके दिया उसने प्लॉट, ठीक है, और वो अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली वो प्रोजेक्ट फ्लॉप हो गया है। चक्री रोड पर बहुत सारी एग्जांपल्स हैं इसकी, अफेक्टीज़ बहुत सारे हैं, ब्लू वर्ल्ड सिटी ने बहुत सारी लैंड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स की बाय कर ली है। तो अब जिन लोगों ने वो प्लॉट्स या वो जो लैंड है बाय करवा के दी है वो तो अफेक्टीज़ आ गए, और जिसने लेके दिया है उसकी उसका क्या रोल होगा, जो एंड यूज़र है वो कहाँ पर स्टैंड करेगा, कंसल्टेंट कहाँ स्टैंड करेगा, इन लोगों का क्या कसूर है?
बेसिकली बिलाल भाई, मैं इसको ना जब रिलेट करूँगा तो मैं एक चीज़ बताऊँगा, जो पैरामिड स्कीम है ना, दुनिया में सबसे बड़े फ्रॉड करने वाली जितनी भी स्कीम्स हैं उनको पैरामिड स्कीम का नाम दिया।
सही है।
उसमें होता ही है कि आपको दिखाया कुछ जाता है, उसमें एक्चुअल प्रोडक्ट होता कोई नहीं है।
हम्म।
आप अपने नीचे नेटवर्क पूरा बिल्ड करते हैं जिनको आप थोड़ी सी कमीशन देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपने एक एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करवाई है तो आपको उसमें से पाँच हज़ार या दस हज़ार रुपये मिल रहा है, तो आप अपने उसके लिए आपको ये होता है कि शायद ये लेजिटिमेट है और वो सारे डिलीवर करेंगे। तो ये वाला जो पैरामिड स्कीम है, ये Real Estate Pakistan की Real Estate में आके इन्होंने भट्ठा बिठाया Real Estate का। मैं आपको सीधी सी बात बताऊं, बहुत सारे लोगों ने ट्रेंड, और ट्रेंड होता है तो दो नंबरी काम आती है, अगर एक चीज़ का ट्रेंड नहीं है तो वो मेहनत नहीं कर सकते, वो एक बनी हुई चीज़ के ऊपर ये पैरामिड स्कीम बनती है।
हम्म।
तो अब यहाँ पे बहुत सारे लोग उठे, मौसमी जो थे सीजनल जिनको हम बोलते हैं, रियल्टर्स थे या सीजनल वो प्रोजेक्ट ऑनर्स थे, ठीक है, उन्होंने आके प्लानिंग की जी ये कर देंगे वो कर देंगे, और आके मार्केटिंग जैसे देखें हम भी उसका पार्ट रहे हैं, हमें भी एक दो जगह चूना लगा है, और अगर हमने पैसे खुद मंगवाए थे हमने जेब से वापस किया।
सीजनल। जी।
देखिए सब कुछ हम क्योंकि बाहर काम करते रहे हैं, हमें तो वहाँ पे पता है कि हर चीज़ लीगल होती है, लेकिन यहाँ पे भी वो बहुत सारे मसले मसाइल हैं, इसलिए हम कहते हैं कि इदारों को थोड़ा सा नरम होना पड़ेगा इस इस जगह पे, और एन ओ सीज़ दें उन लोगों को जो वाकई ही लेजिटिमेट हैं और अथेंटिसिटी है जिनकी, और बाकियों को बेशक बैन करें, उनको सजाएं दें ताकि हमें भी पता हो किसके साथ काम करना है किसके साथ काम नहीं करना। तो उसकी बेस पे फिर ये कंपनीज़ का और कंसल्टेंट का, कंसल्टेंट अगर आपने बनना है तो आपको ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। देखें डीलर का मसला नहीं है, डीलर ने डील कराई चला गया, उसने करवा दिया।
हम्म। हाँ।
कंसल्टेंट का ये है कि अगर उसने पैसे लेके लगवाए हैं तो उसके बाद वो उसकी आ, क्या नाम है जो पैनिक सिचुएशन है उसमें से भी उसी ने कंसल्ट करना है। उसके बाद अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई फ्रॉड हो जाता है, कोई इस तरह की चीज़ होती है, वो कंसल्टेंट के ऊपर आ जाती है।
हम्म।
तो ये चीज़ें हाँ, जहाँ पे कुछ चीज़ें कंपनीज खुद गारंटी करती हैं या कहीं पे कस्टमर, मिसाल के तौर पे एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, वहाँ पे कस्टमर कहता है जी शॉर्ट टर्म में चार साल की इन्वेस्टमेंट है, वो कहता है नहीं मुझे साल बाद चीज़ चाहिए, तो सर फिर कंसल्टेंट बिल्कुल ठीक है, वो कह सकता है कि मैं चार साल की थी, अब आप कर रहे हैं तो आपको अगर यहाँ पे जितना भी आपको प्रॉफिट आ रहा है या नुकसान हो रहा है वो आपके इस बिहेवियर के ऊपर है, मार्केट का कसूर नहीं है।
हम्म।
तो मकसद ये है कि कंसल्टेंट को ये जिम्मेदारी लेनी पड़ती है और बीइंग अ कंसल्टेंट हमें बड़ा ज़्यादा जो है ना वो स्ट्रांग होना पड़ेगा नॉलेज वाइज, और हर चीज़ को देख के कि किसके साथ काम करें और किसके साथ काम नहीं करें, और हमें सब किसके साथ काम नहीं करना उसकी एक लिस्ट बनानी पड़ेगी। जैसे हम लोग बात करते हैं कि अगर ये है तो हम काम नहीं करेंगे, अगर ये है तो हम काम नहीं करेंगे, बाकियों के साथ काम करेंगे। तो ये कहने का मकसद ये कंसल्टेंट होना आसान बात नहीं है।
जी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी डिस्कशंस पसंद आ रही होंगी। आप अपनी कीमती राय का इजहार कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आप क्वेश्चन कर सकते हैं। हमारी कोशिश होगी कि आपके क्वेश्चन को एड्रेस किया जाए और उस पर हम डिस्कशन करें ताकि जो भी प्रोडक्टिव डिस्कशन हो आप तक पहुंचे और आपको इसका फ़ायदा हो। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि न्यू आने वाली पॉडकास्ट सीरीज़ का आप हिस्सा बन सकें। हमें दें इजाज़त, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पॉडकास्ट में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।